सिद्ध योग में आपका स्वागत है। हम आप सबके लिए ऑनलाइन योग कक्षाएं आयोजित कर रहे हैं जो अंग्रेजी और हिंदी दोनों भाषाओं में उपलब्ध हैं। हम प्रत्येक दिन सुबह पाँच बजे से रात दस बजे तक बारह अंग्रेजी और चार हिंदी की कक्षाओं के साथ आपके लिए उपस्थित हैं, ताकि आपको प्रत्येक दिन सही समय पर योग का अभ्यास करने में सुविधा हो। ये दो सप्ताह एक ऐसा समय है जिसमें आप शामिल होकर अपने जीवन में एक सकारात्मक परिवर्तन का अनुभव कर सकते हैं, वह भी बिल्कुल मुफ्त में।
दोस्तों, क्या आपकी पेट की मांसपेशियाँ बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं? आप अपनी कोर स्ट्रेंथ को बढ़ाना चाहते हैं, आप अपनी बैक स्ट्रेंथ को बढ़ाना चाहते हैं, आपकी बैक जो है वो बहुत ज़्यादा वीक है, आपको कमर दर्द की शिकायत रहती है, साथ ही साथ आपका डाइजेशन अच्छे से काम नहीं कर रहा है, आपको पाचन से रिलेटेड समस्याएँ रहती हैं, आपका जो खाना खाते हैं वो पचता नहीं है या फिर आपको कॉन्स्टिपेशन की समस्या रहती है। तो आज के इस अभ्यास में हम आपको बताने वाले हैं एक ऐसे आसन के अभ्यास का जो कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा आपकी इन सारी परेशानियों को दूर करने में, साथ ही साथ ये आपकी हैमस्ट्रिंग मसल्स को स्ट्रेच करने में, आपकी थाई मसल्स को स्ट्रॉन्ग बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो चलिए चलते हैं अपने अभ्यास की तरफ। तो चलिए दोस्तों, अपने नावासन यानी कि बोट पोज के अभ्यास को शुरू करने से पहले हम लोग इसकी कॉन्ट्रा इंडिकेशंस को समझ लेते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको बैक से रिलेटेड बहुत ज़्यादा सीवियर इंजरी है या फिर हाल ही में आपके पेट में कोई ऑपरेशन हुआ है, आपके पेट का कोई ऑपरेशन हुआ है, या फिर प्रेग्नेंट लेडीज़ को इस आसन के अभ्यास को नहीं करना है, ठीक है। तो ये थी इस आसन की कॉन्ट्रा इंडिकेशंस। अब चलते हैं हम लोग इस आसन के अभ्यास की तरफ। ओके, तो जो नावासन है वो बैठकर करने वाले आसनों की कैटेगरी में आता है। तो नावासन का जो अभ्यास है, नौकासन यानी बोट पोज का जो अभ्यास है वो हम दंडासन से शुरू करते हैं, ठीक है। तो सिटिंग पोजीशन में जो हमारा दंडासन है ये इस आसन का फर्स्ट पोज है। तो ये जो प्रिपरेटरी है वो हमें दंडासन की पोजीशन इस तरीके से लेनी है, ठीक है। तो बोट पोज जो नावासन है इसको हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। पहले हम प्रैक्टिस करेंगे हाफ बोट पोज यानी कि अर्ध नावासन की, यानी कि इसका हाफ वेरिएशन हम लोग करेंगे, क्योंकि फुल वेरिएशन के लिए आपकी थाइज और कोर मसल्स को स्ट्रांग होना बहुत ज़्यादा जरूरी है, अदरवाइज आप इस आसन के अभ्यास में नहीं रुक पाएंगे, ठीक है। तो पहले हम हाफ वेरिएशन को करेंगे और हाफ वेरिएशन को भी करने के अलग-अलग तरीके होते हैं। तो एज अ बिगिनर आपको किस तरीके से करना है इस आसन के अभ्यास को, चलिए चलते हैं। पहला जो स्टेप है, आपको क्या करना है, आपको अपने दोनों पैरों को बैंड करना है घुटनों से, इस तरीके से दोनों फीट एक दूसरे के पास रहेंगे, दोनों घुटने एक दूसरे के पास रहेंगे इस तरीके से। तो यहाँ पर हम लोग प्रैक्टिस करेंगे हाफ बोट पोज की। तो हाफ बोट पोज हम सपोर्ट के साथ कर सकते हैं और विदाउट सपोर्ट कर सकते हैं। सपोर्ट आपको कहाँ लेनी है ये मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए, आपको अपने दोनों हाथों को पहले लेना है, फिर आपको अपने दोनों हाथों को अपनी थाइस पर इस तरीके से लॉक कर देना है। यहाँ पर थाइस से आपको सपोर्ट लेनी है, ठीक है। और आपकी जो अपर बॉडी उसको आपको ध्यान रहे इस तरीके से हंच नहीं करेगा, ठीक है, कोई भी हंच नहीं करेगा। अपने पैरों को अपने इसलिए बैंड किया है जिससे कि आपकी स्पाइन आराम से सीधी हो सके, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्या करना है, आपको हाथों से सपोर्ट लेनी है और धीरे धीरे आपको अपने दोनों पैरों को ऊपर ऊपर उठाना है और पैर के अंगूठे और उंगलियां बाहर की तरफ रहेंगी। तो यहाँ पर आपको अपनी थाइस पर प्रेशर फील होगा, आपको अपनी कोर पर प्रेशर फील होगा। तो यहाँ पर आप इस तरीके से इस आसन की हाफ वेरिएशन कर सकते हैं, सपोर्ट के साथ ही हाफ वेरिएशन। और दूसरा, आप इसकी हाफ वेरिएशन विदाउट सपोर्ट भी कर सकते हैं। अगर आपकी कोर स्ट्रेंथ थोड़ी अच्छी है तो आप हाथ की उंगलियां खोल के इस तरीके से दोनों हाथों को ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा ऊपर की तरफ नहीं, नहीं उठाना है। आपके दोनों हाथ हैं वो शोल्डर लेवल पर, शोल्डर लाइन में रहेंगे। और यहाँ पर आप धीरे धीरे श्वास भरना है, श्वास छोड़ना है। आप इस आसन के अभ्यास में रुक सकते हैं। दोनों घुटनों को और दोनों पैरों को मिलाकर रखना है। वापस आने के लिए धीरे से अपनी थाइस को पकड़िए, फिर धीरे से अपने पैरों को नीचे रख दीजिए। तो इस तरीके से हमें बोट पोज यानी नावासन की हाफ वेरिएशन का अभ्यास करना है, ठीक है। अगर आप दोनों पैरों को नहीं उठा पा रहे हैं तो आप एक पैर के साथ भी इसका अभ्यास कर सकते हैं। आप दोनों पैरों को बैंड कर लीजिए, थोड़ा सा पीछे की तरफ जाइए, दाएं पैर को सीधा कर दीजिए। आप यहाँ पर घुटने को सीधा करके कर सकते हैं। ये इसकी पहले आपको दोनों पैरों के साथ इस तरीके से सपोर्ट के साथ और विदाउट सपोर्ट अभ्यास करना है, ठीक है। फिर आपको एक पैर के साथ अपने दूसरे पैर को सीधा करके, तो जो आपका एक पैर है यानी कि आपका जो बायां पैर है वो बैंड रहेगा और दाएं पैर को आपको सीधा करके हाफ बोट पोज की वेरिएशन करनी है। तो हाफ बोट पोज की भी काफ़ी सारी वेरिएशन है, डिफरेंट डिफरेंट तरीके से हम लोग प्रैक्टिस करते हैं, क्योंकि एज अ बिगिनर आपको पहले नीज को बैंड करके प्रैक्टिस करनी है, फिर नीज को स्ट्रेट करके प्रैक्टिस करनी है। तो आप दोनों घुटनों को एक बार में सीधा करके आप इस तरीके से प्रैक्टिस नहीं कर पाएंगे, बैलेंस नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए हम लोग पहले एक पैर को सीधा करके और एक पैर को बैंड करके ही प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेप मैंने आपको बताया कि आपको यहाँ पर इस तरीके से या यहाँ पर इस तरीके से प्रैक्टिस करना है। अब जो हमारा सेकंड स्टेप है, चेस्ट को बाहर की तरफ करना है, दाएं पैर को सीधा कर देंगे और दोनों हाथों को सीधा कर देंगे इस तरीके से। हाथ की उंगली आपको खुली रखनी है, ठीक है, स्प्रेड रखना है अपनी फिंगर्स को, और ध्यान रहे बैक को हंच नहीं करना है, कोई भी इस तरीके से नहीं करेगा, ठीक है। स्पाइन को सीधा रखना है, श्वास लेते रहना है, छोड़ देना है। आपको अपनी थाई पर प्रेशर फील होगा, आपको अपनी कोर पर प्रेशर फील होगा, आपको अपनी बैक पर प्रेशर फील होगा। तो आपकी थाई मसल्स की स्ट्रेंथ बढ़ाने में, आपकी कोर की स्ट्रेंथ को बढ़ाने में, आपकी बैक की स्ट्रेंथ को बढ़ाने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। साथ ही साथ जब आपकी कोर पर प्रेशर पड़ता है तो ये आपके डाइजेशन को इंप्रूव करता है, आपके मेटाबॉलिज्म को इंप्रूव करता है। आपको अगर कॉन्स्टिपेशन, इंडाइजेशन की समस्या है तो उसको कम करता है। साथ ही साथ आपका जो पेट का एक्स्ट्रा फैट है उसको कम करने में भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है यह आसन। तो दाएं पैर से करने के बाद हम लोग इसको बाएं पैर के साथ भी इस तरीके से प्रैक्टिस करेंगे।
चेस्ट को बाहर की तरफ रखना है, ध्यान रहे बैक को आर्च करने का ट्राई करना है जितना हो सके, हंच नहीं करना है, कोई भी हंच नहीं करेगा अपनी बैक को, सभी लोग बैक को आर्च करके ही प्रैक्टिस करेंगे। हाथ की उंगलियां खुली हुई, वापस आने के लिए आप यहाँ पर इस तरीके से प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पर आप थोड़ा सा रिलैक्स कर सकते हैं, ठीक है ना। तो मैंने आपको हाफ बोट पोज की दो वेरिएशन बताई। पहला आपने दोनों घुटनों को बैंड करके आप कर सकते हैं, फिर एक घुटने को बैंड रखिए मैट पर और एक घुटने को सीधा करके आप बोट पोज की जो हाफ वेरिएशन है उसकी डिफरेंट वेरिएशन कर सकते हैं। सेकंड वेरिएशन जो है वो एक पैर को सीधा करके, क्योंकि हमें जो बोट पोज है वो दोनों पैरों को सीधा करके करना होता है, ठीक है। तो बेनिफिट में आप देख सकते हैं कि आपकी थाइस पर काफ़ी अच्छा प्रेशर आता है, तो आपकी थाइस की स्ट्रेंथ, आपकी कोर की स्ट्रेंथ बढ़ाने में, आपके पेट का एक्स्ट्रा फैट कम करने में, जो कि मैंने आपको बताया, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। साथ ही साथ ये आपको थायराइड में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, स्पेशली लेडीज़ में उनका थायराइड जो है बहुत जल्दी इम्बैलेंस हो जाता है। तो फॉर लेडीज़ ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है कि आप अगर इस आसन की प्रैक्टिस करते हैं तो आपके थायराइड में ये बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। जैसा कि कॉन्ट्रा इंडिकेशन में मैंने आपको बताया, अगर आपको बैक से रिलेटेड सीवियर इंजरी है, पेट से रिलेटेड आपका हाल ही में कोई ऑपरेशन हुआ है, ओके, प्रेग्नेंट लेडीज़ जो है वो इस आसन का अभ्यास ना करें, ठीक है। आप चलते हैं अपने इस आसन की फाइनल वेरिएशन की तरफ, ठीक है। तो देखिए फाइनल वेरिएशन कैसे करना है, चेस्ट को बाहर की तरफ, ठीक है। तो फाइनल वेरिएशन में भी आप सपोर्ट के साथ भी कर सकते हैं, विदाउट सपोर्ट भी कर सकते हैं, जैसे कि हमने हाफ वेरिएशन में किया था। तो आप क्या करेंगे, दोनों थाइस को पकड़ लीजिए, चेस्ट को बाहर की तरफ, एल्बोज को सीधा करेंगे, दोनों घुटनों को सीधा कर लीजिए। और ध्यान रहे आपके दोनों घुटनों को सीधा करने के बाद आपके जो पैर के अंगूठे हैं वो आपके फोरहेड की लाइन में रहेंगे, आपके फोरहेड से ऊपर नहीं जाने चाहिए, ठीक है, फोरहेड की लाइन में रहेंगे। आप सपोर्ट के साथ इस तरीके से, अगर आपकी कोर स्ट्रेंथ अच्छी नहीं है बट अगर आप अपने घुटनों को सीधा कर सकते हैं, आपकी हैमस्ट्रिंग और हिप मसल्स की फ्लेक्सिबिलिटी अच्छी है, तो आप इस तरीके से इस आसन का अभ्यास कर सकते हैं। अगर आपको लगता है धीरे धीरे आपकी कोर मसल स्ट्रांग हो रही है तो आप हाथ की उंगली खोल के इस तरीके से भी बोट पोज का अभ्यास कर सकते हैं। बस ध्यान रहे आपका जो फोरहेड है, आपका जो माथा है और आपके जो पैर के अंगूठे हैं वो एक लाइन में होने चाहिए। वापस आने के लिए धीरे से बैंड करके वापस आ जाएंगे, ठीक है। तो फाइनल पोज में भी आप सपोर्ट के साथ कर सकते हैं, विदाउट सपोर्ट कर सकते हैं, दोनों ही तरीके से आप इस आसन का अभ्यास कर सकते हैं। ध्यान रहे कि आपको पहले जो वेरिएशन बताई गई है हाफ वेरिएशन, उनका आपको अभ्यास करना है, तभी आप फाइनल पोज का अभ्यास करें। कोई भी डायरेक्टली फाइनल पोज का अभ्यास नहीं करेगा, क्योंकि इससे आपको इंजरी हो सकती है, आपकी बैक पर इंजरी हो सकती है, साथ ही साथ आपकी कोर मसल भी बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट हो सकती है। अब हो सकता है कि आपको पेट में या फिर थाइस में क्रैम्प आ जाए, क्योंकि जब ओवर प्रेशर पड़ता है, आप ओवर स्ट्रेच करते हैं बॉडी को, तो क्रैम्प आ जाते हैं। तो इसलिए जो आपको तरीका बताया है स्टेप बाय स्टेप आपको उसी तरीके से प्रैक्टिस करना है। और।
लास्ट में मैं आपको बता दूं कि इस आसन की हाफ वेरिएशन से आप शुरू करेंगे इसको करना, और स्टार्टिंग में आप 20 से 30 सेकंड तक हाफ वेरिएशन को होल्ड कीजिए, ठीक है। जब आप 30 सेकंड तक हाफ वेरिएशन को अच्छे से होल्ड कर सकते हैं दोनों पैरों को बैंड करके, और जो सेकंड वेरिएशन मैंने आपको बताई थी एक पैर सीधा करके एक पैर बैंड करके आप 30 सेकंड तक होल्ड कर सकते हैं। फिर आप इस आसन के फाइनल पोज में जा सकते हैं, और फाइनल पोज में भी आप चाहें तो हाथों की हाथों को थाइस पर सपोर्ट करके जो आपको बताया था वहां पर आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, या फिर आप इस आसन को डिफरेंट तरीके से प्रैक्टिस कर सकते हैं फाइनल पोज में बिना किसी सपोर्ट के। तो दोस्तों ये जानकारी थी आपके बोट पोज नावासन के बारे में। मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हमें बोट पोज नावासन का अभ्यास करना है, और मैंने आपको इसकी कॉन्ट्राइंडिकेशंस और इससे जो लाभ होते हैं वो सब मैंने आपको बताए हैं। इस आसन के और भी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हैं, बहुत सारे बेनिफिट हैं। हर आसन के कोई लिमिटेड बेनिफिट नहीं होते, अनलिमिटेड बेनिफिट होते हैं। तो आप अगर आप आसन को करते हैं तो धीरे धीरे आप उसके और भी ज़्यादा बेनिफिट लेने लगते हैं। जब आप उसको और ज़्यादा टाइम तक, यानी कि पहले आप 30 सेकेंड होल्ड करते हैं तो डिफरेंट बेनिफिट होते हैं, जब आप आसन को एक मिनट तक होल्ड करते हैं तो उसके बेनिफिट और भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो मैं आशा करता हूँ ये सारी जानकारी आपके लिए लाभकारी होगी और इस जानकारी के साथ आप बोट पोज नावासन का अभ्यास अच्छे से कर पाएंगे। तो चलिए आप लोग करिए इस आसन का अभ्यास। हम मिलते हैं आपसे अगले आसन के अभ्यास में, तब तक के लिए नमस्कार।